तो देखिए मैंने यहाँ पर सत्रह फंदे लिए हैं, दस फंदे इसके pattern के हिसाब से लिए हैं, एक ही pattern बनाएंगे। दस फंदों का प्लस पाँच फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, पंद्रह फंदे, दो फंदे एस स्टिच के लिए, तो सत्रह फंदे नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ निकाल ली हैं। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप दस दस के मल्टीपल से फंदे लेंगे, प्लस सात फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा आगे। अब पांच फंदे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा बनाएंगे। एक फंदा उल्टा, एक, एक फंदा सीधा, दो, एक फंदा उल्टा, तीन, एक फंदा सीधा, चार, एक फंदा उल्टा, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, फिर एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा बनाया। ये दस फंदों का pattern है। देखिए दो, चार, छः, आठ, दस। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। लास्ट में छः फंदे बचेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एस स्टिच सीधा बना लेंगे। दूसरी रो है और रॉन्ग साइड है, उल्टी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, पांच फंदे सीधे। फिर से इस pattern को रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे।
अब देखिए तीसरी रो है और सीधी साइड है, एज स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे। अब ये हमने जो पांच फंदे सीधे बुने थे, अब इन पांच फंदों को उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से ये पांच फंदे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा बनाएंगे। एक फंदा उल्टा, वन, एक फंदा सीधा, टू, एक फंदा उल्टा, थ्री, एक फंदा सीधा, फोर, एक फंदा उल्टा, फाइव। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, फिर पांच फंदे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा बनाया। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे बचेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, स्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो है रॉन्ग साइड, फिर से सेम सेकंड रो की तरह ही बुनेंगे, दूसरी रो की तरह ही बुनेंगे। एज स्लिप करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए यहाँ पर हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, पांच फंदे सीधे। फिर से इस pattern को रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए चौथी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए एक बार फर्स्ट और राइट साइड एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और पांच फंदे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, एक, एक फंदा सीधा, दो, एक फंदा उल्टा, तीन, एक फंदा सीधा, चार, एक फंदा उल्टा, पाँच। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। फिर से इसको रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में छः फंदे हैं, सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, एज सीधा बना लेंगे। तो देखिए फिर से हमारा pattern फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू फोर रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही इजी pattern है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ Cardigan में, लेडीज़ जैकेट में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, मफरल में, baby blanket में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स और वीडियोस अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए pattern के साथ। Till then bye bye friend.